हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नई कहानी में। इस कहानी की शुरुआत होती है 1955 में ल्यूक को दिखाते हुए, जो कि एक मोटरसाइकिल स्टंटमैन है और वो कार्निवल्स में परफॉर्म करता है। उसे इस तरह के जानलेवा स्टंट करना बहुत ज़्यादा पसंद है। अभी वो न्यूयॉर्क में है, स्कैनेडिटी नाम के एक शहर में जहां वो परफॉर्म कर रहा है। वहां पे उससे मिलने उसकी एक्स गर्लफ्रेंड रोमीनिया आती है। वो लोग कुछ बात करते हैं और फिर वो उसे घर छोड़ देता है और वो हर समय उसके बारे में ही सोच रहा था क्योंकि वो उसे एक साल बाद मिली थी। ल्यूक अपना स्टंट परफॉर्म करके रोमीनिया के घर जाता है सीधा, तो वहाँ उसे रोमीनिया की मॉम मिलती है। वो कहती है कि वो घर पर नहीं है, वो अभी काम पे गई है। और रोमीनिया की मॉम के हाथ में एक बच्चा होता है। ल्यूक उससे पूछता है कि ये कौन है, तो वो बताती है कि ये तुम्हारा बच्चा है, इसका नाम है जेसन। ल्यूक को इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। वो जेसन को जैसे ही अपने गोदी में लेता है वो उससे बहुत ज़्यादा इमोशनली अटैच हो जाता है। उसके बाद वो सीधा वहाँ जाता है जहाँ रोमीनिया काम करती है। वो रोमेनिया को वहाँ जाके पूछता है कि क्या ऐसी कोई बात है जो तुम्हें मुझे बता देनी चाहिए और तुमने मुझे ना बताई हो। तो रोमेनिया उसे इमोशनल होके सब कुछ बताती है, लेकिन वो उस पर बहुत ज़्यादा नाराज़ थी। वो कहती है कि तुम मुझे एक साल पहले छोड़कर चले गए थे। इसके बाद ल्यूक सीधा अपने ऑफिस में जाता है जहाँ वो काम करता था और उसी सर्कस में वो अपने मास्टर को कहता है कि मैं अब से काम छोड़ रहा हूँ और मैं अब से ऐसा कोई काम नहीं करूँगा। उसके बाद वो वापस रोमेनिया और अपने बेटे जेसन से मिलने घर आता है। तो वहाँ पे वो देखता है कि वहाँ पर एक कॉफ़ी नाम का आदमी होता है। रोमेनिया उसे कॉफ़ी से मिलवाती है कि वो उसका भी प्रेजेंट बॉयफ्रेंड है और वो उसे बहुत पसंद करती है। ल्यूक ये सब सुनकर बहुत ज़्यादा दुखी हो जाता है और वो दुखी होने की वजह से वो ऑफ रोडिंग बाइक राइड करना शुरू कर देता है और इसकी फास्ट और एक्यूरेट बाइक राइडिंग को देखकर एक रॉबिन नाम का आदमी उससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हो जाता है। रॉबिन उसे अपने साथ काम करने के लिए बोलता है। ल्यूक वैसे भी अभी बेरोज़गार था तो वो पार्ट टाइम ऑटो मैकेनिक की जॉब करने के लिए रेडी हो जाता है, लेकिन वो इससे सेटिस्फाइड नहीं था क्योंकि वो अपनी फैमिली को वापस चाहता था जिसके लिए उसे बहुत सारे पैसे चाहिए थे। तो वो रॉबिन को कहता है कि तुम मुझे और काम दो, मुझे बस पैसे कमाने हैं। तो रॉबिन उसे कहता है कि मैं तुम्हें और काम और पैसे नहीं दे सकता क्योंकि मैं तो ये खुद भी अफोर्ड नहीं कर सकता, पर तुम्हारी स्किल्स बहुत ज़्यादा यूनिक है जिससे हम पैसे कमा सकते हैं। तो वो उसे बताता है कि मैं पहले जब मैं जवान था तब मैं बैंक लूटा करता था, लेकिन अब समय के साथ जैसे जैसे मैं बूढ़ा हुआ मैंने बैंक लूटना छोड़ दिए हैं। और वो उसे बताता है कि तुम ऐसा करके बहुत से पैसे कमा सकते हो। ल्यूक पहले इसके लिए मना कर देता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये बात उसके दिल पे छप गई थी। इसके बाद वो रोमेनिया से मिलने जाता है और उसे कहता है कि मुझे मेरी फैमिली वापस चाहिए। रोमेनिया बस उसे एक चीज़ बताती है कि तुम्हारे पास ऐसा कुछ नहीं है जिससे तुम मुझे और जेसन को पाल सको। ये बात ल्यूक को दिल तक हर्ट करती है और वो तय कर लेता है कि उसे बहुत सारे पैसे कमाने ताकि वो अपनी फैमिली को पाल सके।
इसके बाद वो रॉबिन के साथ मिल जाता है बैंक लूटने के लिए और वो लोग बैंक में जाकर बैंक को एनालाइज करते हैं, उसके आसपास की जगहों को एनालाइज करते हैं, रोड्स को एनालाइज करते हैं। ल्यूक फिर गन पॉइंट पे बैंक को लूट लेता है और इस काम को करने के लिए उसे बहुत ज़्यादा हिम्मत जुटानी पड़ती है। बाद में वो बाइक को तेज़ भगाता है रफ्तार में और एक चेक पॉइंट पे पहुंच जाता है जहाँ पे वो उसे एक बॉक्स ट्रक में घुसा देता है और रॉबिन ट्रक को सेफली वहाँ से लेकर निकल जाता है। इस तरह से ये अपनी पहली रॉबरी को बहुत ही अच्छी तरह से कर लेते हैं। ल्यूक धीरे धीरे रोमेनिया और जेसन के भी करीब आने लगा था। इस तरह रॉबिन के साथ मिलकर वो खूब सारे बैंक लूटता है और उसका जो एक परफेक्ट फैमिली का सपना था वो भी पूरा हो रहा था। सब सही चल रहा होता है। एक दिन ल्यूक कॉफ़ी के घर पे जाता है। जेसन के लिए जो उसने पालना खरीदा होता है वो वहाँ जाके उसे असेंबल कर रहा होता है, लेकिन कॉफ़ी उसे मना कर देता है। कॉफ़ी रोमेनिया को बोलता है कि इसे बोलो कि यहाँ से चला जाए, लेकिन रोमेनिया ऐसा नहीं कर पाती। तो कॉफ़ी ल्यूक को वहाँ से जाने के लिए कहता है। ल्यूक गुस्से में आ जाता है और उससे एक रिंग से वार करता है, जिसकी वजह से कॉफ़ी को बहुत ज़्यादा चोट लग जाती है। रोमेनिया को गुस्सा आ जाता है और इस वजह से ल्यूक को जेल हो जाती है। रॉबिन उसे बेल दिलवाता है तो ल्यूक उसे एक्सप्लेन करता है कितना डेस्परेटली वो रोमेनिया को जेसन के फ्यूचर के लिए पैसे देना चाहता है। ल्यूक बहुत ज़्यादा गुस्से में था। वो कहता है कि हमें बैंक रॉबरी को कंटिन्यू रखना होगा, लेकिन रॉबिन उसे ऐसा करने से मना कर देता है। वो सिचुएशन को देखते हुए, ल्यूक की हालात देखते हुए ऐसा कहता है। तो ल्यूक को इस बात का बहुत बुरा लगता है और वो कहता है कि ठीक है, मैं खुद ही कर लूँगा, मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। और इस तरह से ल्यूक और रॉबिन की दोस्ती यहीं पे टूट जाती है। ल्यूक रोमेनिया को बहुत से पैसे देता है जितने उसके पास थे वो सारे, ताकि वो जेसन के फ्यूचर के लिए उसे यूज़ कर सके। और उसके बाद वो अकेला ही निकल जाएगा था अपनी रॉबरी के लिए, लेकिन रॉबिन उसके पीछे से उसकी बाइक को बीच में से काट देता है। तो ल्यूक को जब इस बात का पता चलता है तो वो गन पॉइंट पे रॉबिन से नई बाइक के पैसे लेता है और फिर वो बाइक को ख़रीद लेता है। इसके बाद वो अकेले बैंक लूटने के लिए जाता है और वो अच्छे से बैंक को लूट भी लेता है, लेकिन इस बार सब कुछ अपने प्लान के अकॉर्डिंग नहीं होता। वहाँ पे पुलिस जल्दी आ जाती है और यहाँ पर उसका एक बहुत ही अच्छा चेज सीन चलता है। यहाँ पे एक पुलिस ऑफिसर को इंट्रोड्यूस किया जाता है जिसका नाम होता है एवरी, और यहाँ पे ल्यूक की बाइक क्रैश हो जाती है तो वो एक स्ट्रेंजर के घर में घुस जाता है और वहाँ पे वो पहुँचता है टॉप फ्लोर पे। वहाँ से वो रोमेनिया को कॉल लगाता है और बोलता है कि जेसन को कभी भी मेरे बारे में मत बताना और तुम खुश रहना। उसके बाद एवरी भी वहाँ पर अपनी गन के साथ पहुँच जाता है। गलती से एवरी से गोली चलती है और वो ल्यूक के पेट पे लगती है और ल्यूक विंडो से नीचे गिर जाता है, लेकिन नीचे गिरने से पहले ल्यूक भी एक गोली चलाता है जो एवरी के पैर में लगती है। यहाँ नीचे गिर के ल्यूक की मौत हो जाती है और वहीं दूसरी तरफ एवरी की हॉस्पिटल में आँख खुलती है।
अब हमें एवरी को दिखाया जाता है। वो एक मैरिड मैन है, उसका एक बच्चा भी है। उसकी डैड और फैमिली की नज़रों में अब वो एक हीरो बन चुका है, लेकिन अंदर ही अंदर एवरी बहुत ज़्यादा सॉरी फील कर रहा होता है। वहाँ पर पुलिस इन्वेस्टिगेटर आता है, लेकिन वो उसे भी यही बताता है कि ल्यूक ने ही पहले गोली चलाई थी। फिर पूरे शहर में एवरी की ही न्यूज़ चल रही थी। घर पर फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करते हुए अपने बेटे एजे को देखने लगता है। वहाँ पुलिस ऑफिसर्स का एक ग्रुप आता है जो कि सारे के सारे करप्ट ऑफिसर्स थे। ये ग्रुप एवरी को कहता है कि चलो रोमेनिया के घर चलते हैं उन पैसों को ढूंढने, और वो वहाँ पर चुराया हुआ पैसा ढूंढने चले जाते हैं। एवरी को ये सब बहुत ज़्यादा बकवास लग रहा था, लेकिन पुलिस वालों को रोमेनिया के घर में पैसे ढूंढते हुए वो पैसा मिल जाता है और वो उसे आपस में बांट लेते हैं। उसका कुछ पार्ट एवरी को भी मिलता है, तो वो वहाँ जाके गैरेज में उसे छुपा देता है। अगले दिन उसे मेडल ऑफ ऑनर मिलता है और अपने पुलिस स्टेशन में उसकी वापसी होती है। वहीं पुलिस स्टेशन में उसका एक फ्रेंड होता है जिसका नाम होता है स्काउट। वो भी एक पुलिस वाला होता है। वो उससे रिक्वेस्ट करता है कि उसे एविडेंस रूम से जाके एविडेंस को चुराना होगा, क्योंकि कुछ एविडेंस उनके खिलाफ भी हैं। तो एवरी ऐसा ही करता है, वो एविडेंस रूम में जाता है और वहाँ उसे ल्यूक की फैमिली की एक फ़ोटो मिलती है। वो उसे अपने पास रख लेता है। उसे बहुत ही बुरा तो पहले ही लग रहा था, तो इसलिए वो अपने हिस्से में आए $7,000 को वापस रोमेनिया को लौटाने चला जाता है। लेकिन रोमेनिया रोते हुए उसे मना कर देती है, क्योंकि वो कहती है कि तुमने एक बच्चे के ऊपर से उसके पिता का साया छीन लिया, तुम कभी खुश नहीं रह पाओगे। एवरी वो पैसे अपने सीनियर्स को देने जाता है और उनको देने की कोशिश भी करता है, सब बताने की कोशिश करता है, बट उसे रियलाइज़ होता है कि पूरा डिपार्टमेंट ही करप्ट है। फिर डकूला नाम का जो एक करप्ट ऑफिसर होता है वो उसे एक जंगल में लेके जा रहा होता है कुछ समझाने के लिए। तो एवरी वहाँ से भाग जाता है। वो सीधा पहुँचता है अपने डैड के पास। वहाँ जाके वो अपने डैड से कुछ बात करता है और फिर एक डिसीज़न पे पहुँचता है। उसके बाद वो स्काउट जो कि उसका दोस्त था, उसकी सारी बातों को, जितने भी इलीगल काम वो लोग करते हैं उस सबको वो रिकॉर्ड करता है। फिर वो उस रिकॉर्डिंग को लेकर डिस्ट्रिक्ट अटर्नी के पास जाता है और वो खुद असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट अटर्नी बन जाता है। वो पूरे डिपार्टमेंट को एक्सपोज करता है। एवरी को मीडिया एक हीरो बना देती है। अब उसके बाद हमें 15 साल बाद का सीन दिखाया जाता है। अब एवरी एक न्यूयॉर्क अटर्नी जनरल बनने की प्लानिंग कर रहा है। उसके फादर गुजर चुके हैं और उसका और उसकी बीवी जेनिफर का रिलेशन कुछ अच्छा नहीं चल रहा। एजे जो उसका बेटा था वो एक शरारती लड़का है और वो अभी ड्रग भी यूज़ करता है। वो पहले अपनी मॉम के साथ रहता था, लेकिन एवरी के फोर्स करने के बाद अब वो उसके साथ रहता है। एवरी उसका ट्रांसफ़र ट्रॉय से सीधा स्नैक्टिडी हाई स्कूल में करवा देता है, लेकिन यहाँ वो किसी को नहीं जानता। यहाँ पे उसका पहला फ्रेंड बनता है जेसन। हाँ, ये वही जेसन होता है जो कि ल्यूक का बेटा था और जिसके पिता को उसने एवरी ने मारा था। अब जेसन उसका दोस्त बन जाता है। ये दोनों बिल्कुल पक्के दोस्त बन जाते हैं। ये दोनों एक दूसरे के बारे में ज़्यादा कुछ भी नहीं जानते, इनको कुछ नहीं पता होता और ये एक साथ ड्रग्स भी लिया करते थे। एक बार पुलिस इनको ड्रग्स के एक वजह से, क्योंकि ये ड्रग्स लेते थे, इस वजह से इनको जेल में डाल देती है।
एवरी एजे को छुड़ाने के लिए पुलिस स्टेशन पे आता है तो वो जेसन के नाम से उसे पहचान लेता है और वो एजे को स्ट्रिक्टली जेसन के साथ रहने से मना करता है और कहता है कि उससे तुम दूर रहो, और वो अपने साथ एजे को लेके चला जाता है। लेकिन जाते जाते वो जेसन से भी कुछ चार्ज को कम कर देता है। बाद में जेसन की फैमिली आके जेसन को ले जाती है। उसके बाद एजे के दिमाग में यही चल रहा होता है कि आखिर उसके पिता ने उसको जेसन से दूर रहने के लिए क्यों कहा, आखिर क्यों वो ऐसा करना चाहते हैं। उसके मन में बहुत ज़्यादा सवाल थे। फिर एजे स्कूल में जाता है और जेसन से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन जेसन उससे कोई बात नहीं करता। फिर जेसन घर पे रोमेनिया से उसके फादर का नाम पूछता है और लेकिन वो उसे बताने से मना कर देती है। तो कॉफ़ी उसे बताता है कि उसके फादर का क्या नाम था। फिर वो इंटरनेट पे अपने फादर के बारे में सर्च करता है तो उसे रॉबिन का नाम पता चलता है। तो वो रॉबिन से मिलने उसके पास जाता है। रॉबिन जेसन से मिलता है तो वो उसे उसकी बैंक रॉबरीज के बारे में भी बताता है। जेसन को वो बताता है कि तुम्हारे डैड एक बहुत ही अमेजिंग बाइक राइडर थे। फिर वो उसे उस पुलिस ऑफिसर की फ़ोटो दिखाता है जिसने उसके फादर को मारा था। जेसन अपने फादर के बारे में जानकर बहुत ज़्यादा खुश होता है। फिर स्कूल में एजे जेसन से सॉरी कहता है और वो कहता है कि तुम मेरे हाउस पार्टी में इनवाइटेड हो। उसके बाद वो उसे उस ड्रग को लाने के लिए कहता है जिसका नाम होता है ऑक्सीक्वेंटिन। वो कहता है कि तुम्हें ये लाना होगा और तुम मेरी पार्टी में आ जाना। जेसन ऐसा ही करता है, वो उस ड्रग को चुरा लेता है और फिर वो उस पार्टी में पहुंच जाता है। लेकिन जब वो हुकअप कर रहा होता है उसी दौरान जेसन को वो पिक दिखती है जो कि एवरी की होती है और वो उससे पहचान जाता है। वो पहचान जाता है कि उसके फादर को और किसी ने नहीं बल्कि एजे के फादर एवरी ने मारा था। अब जेसन गुस्से में था तो वो एजे से लड़ाई करता है। एजे उसे बहुत मारता है और जेसन हॉस्पिटलाइज हो जाता है। हॉस्पिटल में अपनी मॉम से वो कहता है कि आप झूठी हो, आपने मुझे बहुत सारी बातें मेरे से छुपाई हैं। उसके बाद जब जेसन डिस्चार्ज होता है तो जेसन एक गन खरीदता है और वो एजे के पास आता है अपना बदला लेने। वो उसे मारकर बेहोश कर देता है। वो एवरी को गन पॉइंट में फोर्सफुली जंगल में ले जाता है। एवरी अपने घुटनों पे बैठकर रोते हुए माफ़ी मांगता है। जेसन एवरी का वॉलेट लेता है जिसमें जेसन की बचपन की उसके डैड के साथ फ़ोटो थी। फिर वो एवरी को वहीं पे छोड़कर चला जाता है क्योंकि उसके लिए वो जो फ़ोटो थी वो सबसे ज़्यादा स्पेशल थी। इसके कुछ समय बाद एवरी न्यूयॉर्क का अटर्नी जनरल बन जाता है और वो अपने बेटे के साथ उसको सेलिब्रेट कर रहा होता है। रोमेनिया को एक एनवलप मिलता है जिस पे लिखा होता है मोम, और उसमें वही पुरानी फ़ोटो होती है जो जेसन को मिली थी और रोमेनिया ये देखकर कुछ इमोशनल हो जाती है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जेसन दूर चला गया है। वो किसी आदमी से एक मोटरसाइकिल खरीदता है और रोड पर चलाते हुए कहीं गायब हो जाता है और इसी तरह से ये कहानी यहीं ख़त्म हो जाती है। Thank you for watching.